नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ राजश्री हवाई। तो चलिए बुलेटिन की शुरुआत करेंगे हम खबरों के साथ। तो उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए छठे चरण के मतदान के लिए प्रचार का शोर थम गया है। अब 3 मार्च यानी कि कल 10 जिलों की 57 सीट पर वोट डाले जाएंगे। इस चरण में पूर्वांचल के अंबेडकर नगर से गोरखपुर तक की सीटों पर सियासी संग्राम होना है, जहां से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद भी चुनावी मैदान में है। योगी की असल परीक्षा इस चरण में होनी है, जो उनका सियासी गढ़ माना जाता है। सपा और बसपा ने पूर्वांचल में बीजेपी के खिलाफ जबरदस्त घेराबंदी कर रखी है। ऐसे में देखना होगा कि CM Yogi विपक्षी दलों के चक्रव्यूह को कैसे तोड़ पाते हैं। वहीं आपको यह भी बता दें कि छठे चरण में जिन 10 जिलों की सीटों पर चुनाव हो रहे हैं, 2017 में अंबेडकर नगर छोड़कर बाकी जिलों में बीजेपी का पलड़ा भारी रहा था। 2017 में इन 57 सीटों में से बीजेपी ने 46 सीटें अपने पक्ष में की थी। सपा को 2, बसपा को 5 सीटें और कांग्रेस को 1 सीट यहां पर मिली थी। तो चुनाव प्रचार का जो शोर है वो छठवें चरण के लिए थम चुका है। सातवें चरण के लिए अब चुनाव प्रचार जो देखने को मिल रहा है। छठे चरण की वोटिंग कल होनी है। 57 सीटों पर कल वोटिंग होगी। तैयारियां पूरी कर ली गई है। और आपको बता दें कि जब चुनाव प्रचार चल रहे थे उस वक्त तमाम जो दिग्गज पार्टियां हैं वो अब ताल ठोकती नजर आई थी। ज्यादा जानकारी और अपडेट के लिए बात करेंगे लखनऊ से संवाददाता अनूप कुमार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अनूप, पूरी जानकारी आपसे चाहेंगे। छठे चरण की 57 सीटों पर कल वोटिंग होनी है, किस तरह का माहौल अभी देखने को मिल रहा है?
देखिए, शोरगुल कल शाम को थम गया था। निश्चित तौर पे आयोग ने पूरी तैयारी कर ली है, क्योंकि लास्ट में जो छठे चरण में जो चुनाव है 10 जिलों के 57 सीटों पर 676 प्रत्याशी वो मैदान में है। कहीं न कहीं वो अपनी किस्मत आजमाए गए। पिछले 2017 के चुनाव की बात करें तो समाज भारतीय जनता पार्टी की काफी पकड़ इन सीटों पर रही है, लेकिन इस बार कई दिग्गजों की इज्जत दांव पर लगी है। सूर्य प्रताप शाही कृषि मंत्री की बात करेंगे, देवरिया से लड़ रहे हैं अपनी पुरानी सीट से, निश्चित तौर पर संघर्ष वहां पर है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ गोरखपुर से लड़ रहे हैं, निश्चित तौर पे वहां पर एक लोकप्रिय, चूंकि पूरे देश में मुख्यमंत्री माने जाते हैं, हिंदुत्व का बड़ा चेहरा है, निश्चित तौर पे वहां पर जो प्रत्याशी हैं, वहां पर जो लोग वहां के वोटर्स हैं वो काफी खुश थे, क्योंकि गोरखपुर से वो लड़ रहे हैं।
जी
हालांकि पहले बताया जा रहा था कि अयोध्या से भी लड़ सकते हैं, लेकिन उसके बाद उन्होंने गोरखपुर अपनी जो सीट है, पुराना जो उनका गढ़ है, जहां से वो सांसद भी रहे हैं, वहां से उन्होंने सदर वहां से शहर से वो उनको विधानसभा में प्रत्याशी बनाया गया था। स्वास्थ्य मंत्री जय प्रताप सिंह की भी इस बार इज्जत दांव पर लगी है। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू भी चुनाव मैदान में है।
जी
सबसे जो हॉट सीट कल के बाद हो गई है वो Swami Prasad Maurya की हो गई है, क्योंकि Swami Prasad Maurya भाजपा से बगावत करने के बाद समाजवादी पार्टी में शामिल हुए थे।
हम्म
उसके बाद कल उनके काफिले पर हमला हुआ है, तो कहीं ना कहीं उस उनके जो सीट पर कहीं ना कहीं एक इंटरेस्टिंग एक वहां पर देखने वाली होगी, क्योंकि अब वहां पे कांटे की टक्कर है। जो वहां कल हमला हुआ था उसको लेकर लगातार कई तरीके से बयान है। उनकी जो बेटी भाजपा में वर्तमान में सांसद हैं संघमित्रा मौर्य, उनके भी तीखे सवाल किए हैं, कई आरोप भारतीय जनता पार्टी पर लगाए हैं कि भारतीय जनता पार्टी वहां से हार रही, इसी वजह से हमला कराया गया है।
जी
तो ये निश्चित तौर पे कहा जा सकता है कि ये जो छठवां चरण का चुनाव है वो काफी संघर्षपूर्वक है। जो पार्टियां हैं वो कोशिश कर रही हैं कि उनकी ज्यादा से ज्यादा सीटें आए। भारतीय जनता पार्टी कोशिश कर रही है कि
वाकई, लेकिन अब वोटर्स की बारी है। बहुत बहुत शुक्रिया अनुप तमाम जानकारी और बातचीत के लिए। 676 प्रत्याशियों की किस्मत का फैसला कल होगा, उस पर नजर बनी रहेगी, अपडेट भी आपसे लेते रहेंगे। चलो बात कर लेते हैं इधर स्वामी प्रसाद के काफिले पर हमले मामले में एफआईआर दर्ज, दोनों पक्षों के 49 लोगों पर यह मुकदमा दर्ज हुआ है। स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी संघमित्र मौर्य पर भी केस दर्ज, बीजेपी प्रत्याशी सुरेंद्र सिंह कुशवाहा पर भी केस दर्ज। रोड शो के दौरान सपा बीजेपी कार्यकर्ताओं में मारपीट हुई थी, स्वामी प्रसाद के काफिले की गाड़ियों में भी तोड़फोड़ हुई थी। तो ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे, दोनों ही पक्षों के 49 लोगों पर यह मामला दर्ज हुआ है। तो ये तस्वीर भी आप देख रहे हैं जनता टीवी पर एक्सक्लूसिव ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। सपा और बीजेपी कार्यकर्ताओं में मारपीट यहां पर हुई थी, स्वामी प्रसाद के काफिले की गाड़ियों में तोड़फोड़ भी यहां पर हुई थी। जो दिग्गज है, जो यहां पर कार्यकर्ता है, वो यहां पर नारेबाजी करते हुए नजर आए थे। तो सपा और बीजेपी कार्यकर्ताओं में ये मारपीट हुई थी, स्वामी प्रसाद मौर्य के काफिले की गाड़ियों में ये तोड़फोड़ की गई थी। और सबसे अहम बात यह है कि दोनों ही पार्टियों के 49 लोगों पर यह मामला दर्ज किया गया है। तो ये एक्सक्लूसिव तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। इधर कुशीनगर की फाजिल नगर विधानसभा क्षेत्र में सपा प्रत्याशी स्वामी प्रसाद मौर्य की कार पर हुए हमले के बाद उनकी बेटी संघमित्र मौर्य, जो कि बीजेपी सांसद है, वो अपनी ही पार्टी के कार्यकर्ताओं पर खुलकर बरसी। स्वामी पर हमले के बाद खबरें चलने लगी कि संघमित्रा बीजेपी छोड़ने वाली है, लेकिन संघमित्रा ने फेसबुक लाइव करके इन बातों को अफवाह बताया है। साथ ही बीजेपी छोड़कर सपा में आए अपने पिता का जोरदार बचाव किया। संघमित्रा ने पूरी कोशिश की कि उनकी छवि बागी नेता की ना बने, पर साथ ही फाजिल नगर से बीजेपी प्रत्याशी के खिलाफ कार्रवाई की मांग निर्वाचन आयोग से भी कर डाली। तो तस्वीर में आपको दिखा रहे हैं, संघमित्रा ने बीजेपी कार्यकर्ताओं पर आरोप लगाए हैं।
हुआ है ये पिताजी नहीं कह रहे हैं, ये सड़क पर दिखाई दे रहा है। गाड़ियां किस तरह तोड़ी गई हैं, लोगों के सर से किस तरह खून बह रहा है, लोगों के पैर किस तरह टूटे हैं, इवन हमारे पिताजी को चोट किस तरह आई है। वो भारतीय जनता पार्टी जो शांति का और दंगा मुक्त प्रदेश की बात करता है, आज उसी के प्रत्याशी ने हमारे पिता पर हमला किया है। और आज मैं खुलेआम यहाँ पर आकर के कहती हूँ कि फाजिल नगर की जनता 3 मार्च को ऐसे हुड़दंगियों को सबक सिखाएगी और Swami Prasad Maurya जी को भारी मतों से विजयी बना करके उनकी दबंगई को उनके घर में बंद करवाएगी। और मैं आ रही थी तो पीछे बाजार में हमें भी घेरा गया और जब वहां पर पुलिस पहुंची है तो 5 गाड़ियों की फोर्स हमें लेकर वहां से बचा के आई है। वहां पे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने एक महिला को भी घेरा, उस महिला को जो खुद भारतीय जनता पार्टी की सांसद है। इसलिए मैं फाजिल नगर की बहनों बेटियों से कहती हूँ कि इस बार स्वामी का साथ।
वहीं कुशीनगर की फाजिलनगर विधानसभा क्षेत्र में सपा प्रत्याशी Swami Prasad Maurya की कार पर हुए हमले के बाद उनकी बेटी जो कि बीजेपी सांसद है संघमित्रा मौर्य, वो अपनी ही पार्टी के कार्यकर्ताओं पर यहां पर बरसी हुई नजर आई। संघमित्रा ने फेसबुक लाइव करके इन बातों को अफवाह भी बताया है कि वो सपा में शामिल हो रहे हैं। हालांकि सप्ताह भर पहले की बात करें तो उन्होंने ये कहकर भी चौंका दिया था कि ये मेरे पिता का निजी फैसला है कि वो बीजेपी छोड़कर गए हैं।
जो हमें समय समय पर सलाह देते हैं कि आप भी इस्तीफा दे दो या अफवाह फैलाते हैं कि संघमित्रा मौर्य भी पार्टी छोड़ने वाली हैं, इस्तीफा दे दीजिए, मैं उनको भी स्पष्ट कर देना चाहती हूं कि संघमित्रा मौर्य भारतीय जनता पार्टी की कार्यकर्ता है, भारतीय जनता पार्टी की सांसद हैं और वो बनी रहेंगी, अपनी पार्टी के लिए काम करती रहेंगी।
चलिए बात कर लेते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की। तो सातवें चरण के प्रचार के लिए प्रधानमंत्री मोदी का मेगा प्लान। आज से अंतिम चरण के लिए प्रधानमंत्री मोदी का काशी में कैंप। वाराणसी पहुंचने के बाद सोनभद्र और गाजीपुर जाएंगे प्रधानमंत्री। सोनभद्र और गाजीपुर में प्रधानमंत्री मोदी आज जनसभा करने वाले हैं। आपको बता दें कि कल 3 मार्च को जौनपुर और चंदौली में पीएम की रैली होनी है। तो सातवें चरण के लिए तमाम दिग्गज जुट गए। आपको बता दें कि वाराणसी लोकसभा सीटों में 5 विधानसभा है। वाराणसी दक्षिण, वाराणसी उत्तर, वाराणसी छावनी, रोहानिया और सेवापुरी का नाम इसमें शामिल है। तमाम दिग्गज यहाँ पर चुनाव प्रचार करने के लिए पहुंच रहे हैं। अब उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए 2 चरणों का मतदान बाकी है। कल छठवें चरण के लिए मतदान होना है। चुनाव प्रचार छठवें चरण के लिए थम चुका है। सातवें चरण की बारी है जिसके लिए चुनाव प्रचार जो है वो चल रहा है।
भाई स्वागत है मोदी जी का, स्वामी जी का।
गगनभेदी गड़गड़ाहट के साथ अपने नेता का स्वागत की परदेसी रविदास जी सहित।
चलो, तमाम संवाददाता हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अनिल के अंकुर हमारे साथ जुड़े हुए हैं और प्रमोद कश्यप हमारे साथ गाजीपुर से जुड़े हुए हैं। अनिल के अंकुर वाराणसी से इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। ज्यादा जानकारी के लिए सबसे पहले बात करेंगे, अनिल के अंकुर जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अनिल जी, एक तरह से देखा जाए तो 5 विधानसभा सीटें यहाँ पर आती हैं और वाराणसी जो है कि काफी अहम है प्रधानमंत्री मोदी के लिए और योगी के लिए भी। जो अंतिम के 2 चरण हैं इसके लिए ही वोट बाकी है। हालांकि छठे चरण के चुनाव प्रचार जो है वो थम चुके हैं, लेकिन कल वहां पर वोट डाले जाएंगे, जो भी योगी और मोदी के लिए काफी अहम रहे हैं। अब सातवें चरण की बारी, किस तरह के समीकरण वहां पर देख पा रहे हैं आप?
देखिए, मैं बता दूं कि सबसे पहले आपने जो सवाल किया कि क्या छठे चरण का क्या माहौल रहेगा, मैं बता दूं मैं योगी के क्षेत्र गोरखपुर से भी आया हूं और वहां पे कल वोटिंग होनी है। और जब मुख्यमंत्री योगी की प्रतिष्ठा अगर वहां पे दाव लगी, वहां दाव पर लगी है, तो यहाँ पर वाराणसी में, काशी में प्रधानमंत्री की प्रतिष्ठा दाव पर लगी है। यही कारण है कि आज बनारस पूरी तौर से राजनीतिज्ञों से पूरी तौर से आप बताओ भर गए हैं। एक एक पूरे सारे राजनीतिक दलों ने अपनी पूरी ताकत झोंक रखी है, क्योंकि सातवां चरण अंतिम चरण है।
जी
सारे राजनेता यहाँ पर हैं, अमित शाह यहाँ आ चुके हैं और अभी नड्डा आ चुके हैं, जेपी नड्डा यहाँ पे आ चुके हैं, केशव मौर्य यहाँ पे आ रहे हैं और दिनेश शर्मा आ रहे हैं, सब डिप्टी सीएम, दोनों डिप्टी सीएम यहाँ पे आ रहे हैं, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री यहाँ पे आ रहे हैं और मतलब प्रधानमंत्री खुद यहाँ पे 5 तारीख तक आज शाम को आ जाएंगे और 5 तारीख तक यहाँ पर रहेंगे। मैं बताऊं कि और इसी बार प्रियंका गांधी यहाँ पे आए, राहुल गांधी यहाँ पे आ रहे हैं और अखिलेश की रैली कल यहाँ पर है, तो और ममता बनर्जी भी यहाँ पे आ रही हैं। तो क्या स्थिति है, मैं बताऊं पूरी ताकत यहाँ पर झोंकी गई है।
जी
हमारे साथ हमारे एक सहयोगी रिपोर्टर धर्मेंद्र चौबे जी मौजूद हैं, जो यहाँ के लोकल के रहने वाले। मैं इनसे पूछूंगा कि धर्मेंद्र जी की क्या माहौल, क्या क्या लगता है आपको?
देखिए, जैसा कि बताना चाहूंगा, वाराणसी में 2017 में जिस तरीके से प्रधानमंत्री ने कंपेनिंग की थी और वाराणसी की जितनी साख थी पूर्वांचल, वाराणसी सहित पूर्वांचल की जो 9 विधानसभा 9 जिलों की 59 सीटों की समीकरण रहा, वाराणसी से ही प्रधानमंत्री ने साधा और सब पे सफलता पाई पूर्णतः।
नहीं तो 5 दिन यहाँ रुकेंगे या 3 दिन रुकेंगे प्राइम मिनिस्टर, तो उसका मैसेज क्या, क्या संदेश देना चाहते हैं?
बिल्कुल, ये वाराणसी से प्रधानमंत्री जो 59 सीटें हैं उसको सीधे तौर पे साधने का प्रयास करेंगे, चूंकि यहां से जाएंगे गाजीपुर, गाजीपुर से सोनभद्र, उसके बाद फिर वाराणसी में बड़े स्तर पे पूरे पूर्वांचल का मंथन होगा। चूंकि बीजेपी के चाणक्य कहे जाने वाले अमित शाह यहाँ हैं, जेपी नड्डा हैं, और लगातार जिस तरीके से 2017 में कंपनी की गई थी वही प्रारूप और रूपरेखा तैयार की जा रही है।
तो वहीं पे जहां पे मोदी के फैक्टर लग रहा है, क्योंकि ये चुनाव मैं बता दूं पूरी तौर से ये चुनाव जो है बनारस खास के लिए यहाँ पे लोग प्रत्याशी को कम मोदी के नाम पर वोट दे रहे हैं, क्योंकि उनका कहना कि बनारस की जो तस्वीर बदली है उसमें मोदी जो है, मोदी के कारण बनारस की तस्वीर बदली है। क्या लगता है?
देखिए, मोदी कहीं ना कहीं पूर्वांचल का जो विकास है, चाहे फोर लेन की बात की जाए, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की जाए, चाहे जो जापान और भारत के मैत्री संबंध का रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर बना है, वाराणसी में चूंकि प्रधानमंत्री ने लगभग 400 करोड़ की परियोजनाओं की सौगात दी और वो लगातार क्रियान्वित है, वो चल रही है। और वाराणसी में मैं बताना चाहूंगा कि प्रधानमंत्री के ही कार्य और उनके नेताओं के कार्य पे नहीं देखा जाता है, क्योंकि प्रधानमंत्री वाराणसी के खुद सांसद हैं। उन्होंने अभी बूथ सम्मेलन में कहा था, मैं मरूंगा तभी काशी से मेरा रिश्ता समाप्त होगा और उसके पहले मैं न काशी को छोड़ूंगा न काशीवासी मुझे छोड़ेंगे।
आपने बताया कि ऐसी
जी बिल्कुल, अनिल जी बने रहेगा हमारे साथ, आगे भी इस पर बातचीत करेंगे। गाजीपुर में भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दौरा है, प्रमोद हमारे साथ जुड़े हुए हैं, प्रमोद से बातचीत कर लेते हैं। प्रमोद, एक तरह से देखा जाए तो प्रधानमंत्री बनने के बाद चौथी बार गाजीपुर पहुंच रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, और इससे पहले कई तरह की सौगातें भी गाजीपुर को दी गई है, क्या इसका असर देखने को मिलेगा और सातवें चरण में किस तरह का माहौल यहाँ पर नजर आ रहा है?
देखिए पूर्वांचल बहुत बड़ा माध्यम है कि यहीं से शुरू उनका 2014 से लेकर के तीसरी बार यहाँ पर जो है कि प्रधानमंत्री यहाँ पे जो रैली करेंगे।
जी हाँ,
प्रधानमंत्री पहली बार जैसा स्थिति गौशाला से उनका कार्यक्रम था, उसके बाद 2017 में आज गांव में जनता को संबोधित किए थे और अब 2022 पक्का करने के लिए फिर से गाजीपुर को ही चुना है, तो कहीं ना कहीं मुश्किल नहीं होगा कि पूर्वांचल की राजनीति लखनऊ तक पहुंचती है। जी
चलिए नजर बनाए रखिएगा, लेकिन तैयारी किस तरह की है प्रमोद वहां पर, क्योंकि प्रधानमंत्री पहुंच रहे हैं तो ऐसे में सुरक्षा व्यवस्था किस तरह की नजर आ रही है?
जी पूजा, आपको बताना चाहूंगा कि जो प्रधानमंत्री जो है कि यहाँ पे करीब 2:40 पर यहाँ पर पहुंचेंगे और 2:45 पर जो है कि कार्यक्रम स्थल पर पहुंचेंगे।
जी
45 मिनट तक जो है कि जनता को संबोधित करेंगे। इसके बाद जो है कि 3:30 बजे जो है कि यहाँ से वाराणसी के रवाना हो जाएंगे और यहाँ पे जो पुलिस बंदोबस्त पूरा पुख्ता बंदोबस्त किए गए हैं।
जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया प्रमोद, नजर बनाए रखेगा, अपडेट आपसे लेते रहेंगे।
और जो
अनिल जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया तमाम बातचीत करने के लिए और जानकारी देने के लिए। इधर गृह मंत्री अमित शाह कई जिलों का दौरा करेंगे। चंदौली, जौनपुर और आजमगढ़ का दौरा करेंगे गृह मंत्री। अलग अलग विधानसभाओं को संबोधित करेंगे अमित शाह। 12 बजे चंदौली और 1 बजे जौनपुर में जनसभा होगी। दोपहर 2 बजे आजमगढ़ में जनसभा करेंगे अमित शाह। तो अमित शाह भी यहां पर पहुंचने वाले हैं और तमाम दिग्गज जो है दमखम दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। अंतिम दो चरण बाकी हैं, हालांकि छठे चरण के लिए कल वोट डाले जाने, लेकिन सातवें चरण के लिए अब तमाम दिग्गज चुनाव प्रचार में जुट गए हैं। सातवां और यह अंतिम चरण है, 10 तारीख को परिणाम भी घोषित हो जाएंगे और अंतिम दो चरणों में 111 सीटें बाकी हैं। 57 सीटों पर कल वोट डाले जाएंगे, बाकी सीटों पर अंतिम और सातवें चरण में 7 तारीख को वोट डाले जाएंगे। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक तरफ जहां वाराणसी पहुंच रहे हैं तो दूसरी तरफ अमित शाह भी कमान संभाले हुए हैं। चंदौली, जौनपुर और आजमगढ़ में आज अमित शाह का दौरा रहने वाला है। ऐसे में तैयारियां पूरी कर ली गई है और सातवां चरण अंतिम चरण जिसके लिए चुनाव प्रचार जो है वो देखने को मिल रहा है। तो अमित शाह लगातार तमाम राज्यों में जहां पर चुनाव होने हैं पहुंच रहे हैं और चुनाव प्रचार कर रहे हैं। चलिए बात कर लेते हैं एक और बड़ी खबर की। तो आज जेपी नड्डा से मुलाकात कर सकते हैं मुख्यमंत्री धामी। Uttarakhand के सियासी हालात पर चर्चा कर सकते हैं सीएम। भीतरघात के मामले की नड्डा को जानकारी दे सकते हैं। तो एक तरह से देखा जाए तो जब से मतदान हुए हैं बीजेपी में कहीं ना कहीं भीतरघात की स्थिति यहां पर नजर आ रही है। तो इस पूरे मामले पर मुलाकात हो सकती है। आज मुख्यमंत्री धामी जो है वो जेपी नड्डा से मुलाकात कर सकते हैं। तो मतदान होने के बाद से ही आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है और कहीं ना कहीं मतदान के बाद से ही Uttarakhand बीजेपी में काफी हलचल है और एक के बाद एक जो पार्टी के कार्यकर्ता हैं वो ही एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप करते हुए नजर आ रहे हैं। अब एक तरफ पक्ष और विपक्ष में सियासी घमासान है, लेकिन दूसरी तरफ रिजल्ट का भी इंतजार है। लेकिन पार्टी के जो अंदरूनी हालात हैं उसे लेकर आज धामी मुलाकात कर सकते हैं जेपी नड्डा से और काफी इसे अहम भी माना जा रहा है। अजित कंबोज हमारे साथ जुड़े हुए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। अजित, एक तरह से देखा जाए जब से मतदान हुए तब से भीतरघात की स्थिति जो है वो पार्टी में नजर आ रही है। तो क्या लगता है अगर जेपी नड्डा से मुलाकात होगी तो क्या जो पार्टी की स्थिति है वो ठीक होने की संभावना नजर आएगी? क्योंकि 10 तारीख को रिजल्ट आने हैं, रिजल्ट से पहले कहीं ना कहीं बीजेपी की कोशिश ये रहेगी कि पार्टी की जो अंदरूनी जो स्थिति है उसको ठीक किया जाए।
बिल्कुल राजश्री, आपने ठीक कहा, 10 तारीख को मतगणना होनी है और मतगणना से पहले ही चाहे भाजपा की बात हो या फिर कांग्रेस की, दोनों ही राष्ट्रीय दल अपनी अपनी सरकारों के गठन को लेकर एक्टिव हो गए हैं।
हाँ।
भाजपा को लेकर एक बड़ी बात यह भी है कि भाजपा में भीतरघात के तमाम आरोप भी इस दौरान लग चुके हैं। तो ऐसे में राष्ट्रीय अध्यक्ष के साथ जब प्रदेश के मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami बैठेंगे तो किन किन विषयों पर चर्चा होगी, ये एक बड़ा पहलू रहेगा। हालांकि एक दिवसीय दौरा था जिसको लेकर देर रात मुख्यमंत्री दिल्ली पहुंच चुके थे और आज वो दिल्ली में मौजूद है, लेकिन ये दौरा लंबा होने की उम्मीद है जिस तरह की जानकारी विश्वसनीय सूत्र दे रहे हैं। राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की बात की जाए, 2, 3 और 4 तारीख को उनका लखनऊ दौरा है। उत्तर प्रदेश के चुनाव में वो व्यस्त रहेंगे, इसके चलते मुलाकात कब होगी ये अभी तय नहीं हो पाया है। लेकिन मुख्यमंत्री कार्यालय की तरफ से जो जानकारी मिल रही है कि भीतरघात के साथ साथ नई सरकार के गठन को लेकर भी यहाँ पर चर्चा हो सकती है। 10 तारीख को मतगणना होनी है और धीरे धीरे जिस तरह से चुनावी नतीजे अब सामने आने लगे हैं, जो एक अपने रिसर्च सर्वे के अनुसार भाजपा ने इनपुट जुटाए है, तो इसके अनुसार कहीं ना कहीं इनको अब लगने लगा है कि सरकार बन सकती है।
जी हाँ,
तो ऐसे में नई सरकार का अगर गठन होगा तो वो किस तरीके से होगा, इसको लेकर इस पूरी बैठक में चर्चा हो सकती है। भीतरघात एक बड़ा मुद्दा होगा। लगभग आधा दर्जन से ज्यादा सीटों पर भाजपा की भीतरघात होने की यहाँ पर सूचनाएं, शिकायतें भाजपा संगठन को प्राप्त हुई है।
बिल्कुल, हाँ।
तो ऐसे में राष्ट्रीय नेतृत्व भी सक्रिय हो गया है और अगर 10 तारीख को पक्ष अपने परिणाम पक्ष में आते हैं तो उसके बाद नई सरकार का जो गठन होगा वो किस तरीके से होगा, तो इन तमाम विषयों को लेकर मुख्यमंत्री राष्ट्रीय अध्यक्ष से मुलाकात करने जा रहे हैं। जी
चलिए, लेकिन यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि अजीत, पिछले दिनों आपने भी देखा होगा कि पूर्व केंद्रीय मंत्री रमेश पोखरियाल जिनकी मुलाकात जेपी नड्डा से हुई थी, अब मतदान के बाद ये दूसरी बार यहाँ पर धामी पहुंच रहे हैं मुलाकात करने के लिए। इससे पहले वो फरवरी के महीने में पहुंचे थे। तो ये जो मुलाकातें हो रही है वो कहीं ना कहीं यही दर्शा रही है कि कहीं ना कहीं बीजेपी अपने आप को असहज मानकर चल रही है रिजल्ट से पहले।
बिल्कुल आपने ठीक कहा, चुनावी परसेंटेज जिस तरह का रहा है वो कहीं ना कहीं अप्रत्याशित था। भाजपा की बात हो या कांग्रेस की, दोनों ही दल इसको अपने पक्ष में बताने की कोशिश जरूर कर रहे थे, लेकिन अंदर खाने डर है कि सरकार किसकी बनेगी, क्या जनता पक्ष विपक्ष के मूड में है या फिर सीधे तौर पर यहां पर बदलाव होगा। और साफ तौर पर कांग्रेस जहां शुरुआती दिनों में उत्साहित नजर आ रही थी, अब वो डाउन हुई है। भाजपा की बात की जाए तो भाजपा ने सीधे तौर पर एक मतदान के बाद सरेंडर करने की स्थिति में थी, लेकिन अब थोड़ा सा बूस्टअप होती हुई नजर आ रही है।
हाँ
तो कहीं ना कहीं चुनावी मतदान के बाद अब मतगणना का जैसे जैसे समय नजदीक आ रहा है तो दोनों ही संगठन खासे सक्रिय हुए हैं और दोनों को ही उम्मीद है कि अगर वोट परसेंटेज उनके पक्ष में आया, नई सरकार का गठन होता है तो किस तरीके से होगा।
जी,
भाजपा के लिए थोड़ी असहज होने वाली स्थिति इस वजह से भी है क्योंकि पिछले बार का बम्पर बहुमत उनको मिला था, 57 का मैंडेट था, और इस बार वो बढ़ता है घटता है तो क्या स्थिति बनेगी, इसको लेकर भी काफी गंभीरता से यहाँ पर काम हो रहा है।
हाँ।
जी।
चलिए, अब कहीं ना कहीं शीर्ष नेताओं से अगर बातचीत हो रही है, मुलाकात हो रही है, तो इसके कई तरह के मायने और भी निकाले जा सकते हैं। इंतजार तो 10 तारीख का ही करना होगा कि और भी क्या कुछ हलचल देखने को मिलती है। हालांकि उत्तराखंड की राजनीति को हर कोई जानता और समझता है कि यहाँ पर कोई भी चीज एक समय तक टिक नहीं सकी है, तो कई तरह के कयास लगाए जा सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी तमाम जानकारी और बातचीत करने के लिए। इधर केदारनाथ की अगर हम बात करें तो केदारनाथ धाम के कपाट खोलने की तिथि महाशिवरात्रि के पर्व पर शीतकालीन गद्दे स्थल ओमकारेश्वर मंदिर ओखीमठ में रावल भीमा शंकर की मौजूदगी में पंचांग गणना से की गई। आपको बता दें कि केदारनाथ मंदिर के कपाट 6 मई को सुबह 6:25 में खुलेंगे। बद्रीनाथ धाम के कपाट 8 मई को सुबह 6:15 में खुलेंगे। बद्रीनाथ धाम के कपाट खुलने की जो तिथि है वो घोषित होते ही उत्तराखंड चार धाम यात्रा 2022 की तैयारी शुरू हो जाएगी। बद्रीनाथ धाम के कपाट खुलने और बंद होने की एक विशेष प्रक्रिया है। बद्रीनाथ धाम के कपाट खुलने की तिथि बसंत पंचमी पर टिहरी जनपद के नरेंद्र नगर स्थित राज दरबार में तय होती है। वहीं बद्रीनाथ धाम के कपाट होने की तिथि जो है वो विजयादशमी पर्व पर पूजा अर्चना व पंचांग गणना के बाद ही तय की जाती है।
6 मई को प्रातः 6:25 पर बाबा केदार के कपाट भक्तजनों के लिए खोल दिए जाएंगे। आज महाशिवरात्रि के मौके पर शारदीय गद्दी स्थल उखीमठ में ओंकारेश्वर मंदिर में पंडा पुरोहितों, हक हकूकधारियों, विद्वानों ने पंचांग देखकर गणना की और उसके बाद तिथि तय की गई है कि 6 मई को बाबा केदार के कपाट खोल दिए जाएंगे और इसके साथ ही विधिवत चारधाम यात्रा का भी आगाज हो जाएगा। 3 मई को गंगोत्री और यमुनोत्री धाम के कपाट खोले जाएंगे। 6 मई को बाबा केदार के और 8 मई को बद्री विशाल के कपाट भक्तजनों के लिए खोल दिए जाएंगे। इसके साथ ही चारधाम यात्रा का विधिवत संचालन होगा और भक्त अपने आराध्य देवों के दर्शन मंदिरों के साथ ही धामों में जाकर कर सकेंगे। कैमरामैन अनूप भट्ट के साथ अजीत काम्बोज, जनता टीवी, देहरादून।
चलिए इसी के साथ ही फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए जनता टीवी। नमस्कार।